Hello दोस्तों, welcome to studyuniverse madhya pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे madhya pradesh के स्टैटिक जीके के बारे में, जो मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है वहां पर हम इनकी चर्चा करेंगे। ये हमारा पार्ट फोर है। इसके अलावा दोस्तों current affairs की हमारी सीरीज आती है, वो भी आप देखना ना भूलें। हर मंथ की current affairs की सीरीज जरूर देखें, वो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। दोस्तों जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे होंगे, ये इन चार टॉपिक पर आज हम बात करेंगे जो स्टैटिक जीके के हैं madhya pradesh के। दोस्तों यहाँ से आपके एग्जाम में एक दो क्वेश्चन हर टॉपिक से पूछा जा सकता है। तो दोस्तों चलिए समय गवाए बिना चलते हैं क्वेश्चन। सबसे पहले madhya pradesh के प्रमुख दार्शनिक और प्राकृतिक स्थल के बारे में बात करते हैं। जैसे कि हेडिंग से आप देख पा रहे होंगे, madhya pradesh के प्रमुख दार्शनिक और प्राकृतिक स्थल कौन-कौन से, इनके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो पहला है बेसनगर जो विदिशा में स्थित है। दोस्तों दूसरा है दसपुर जो गंज बासौदा विदिशा में ही स्थित है। ग्यारसपुर ये भी विदिशा में ही स्थित है, ये भी एक प्राकृतिक स्थल है। अमरकंटक अनूपपुर में स्थित है। चित्रकूट सतना में और मैहर जहाँ पर माँ शारदा का मंदिर है, यह भी सतना में ही स्थित है। इसके अलावा सांची, जहाँ पर सांची का प्राचीन स्तूप है, ये सांची रायसेन में है। मुक्तागिरी बैतूल में है। उज्जैन, जैसे कि आप महाकालेश्वर की नगरी को जानते ही हैं, उज्जैन उज्जैन में ही है। ओमकारेश्वर खंडवा में स्थित है। ओमकारेश्वर में भी एक बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग है। खजुराहो पर्यटन स्थल प्रमुख madhya pradesh का, ये छतरपुर में है। बांदकपुर और कुंडलपुर ये दो प्राकृतिक जो भगवान शिव के स्थल हैं, इन्हें दमोह में स्थित हैं और ये बांदकपुर है, दूसरे का नाम है कुंडलपुर। नेक्स्ट है पचमढ़ी जो madhya pradesh का एकमात्र हिल स्टेशन है, यह होशंगाबाद में है। बांधवगढ़ जो राष्ट्रीय उद्यान भी है, यह उमरिया जिले में है। चंदेरी जो अपनी साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है, यह अशोकनगर जिले में स्थित है। पशुपतिनाथ सूर्य मंदिर यह मंदसौर में है। दोस्तों यह madhya pradesh का एकलौता सूर्य मंदिर है। सोनागिरी ये दतिया में है, प्राकृतिक प्राचीन जैन तीर्थ स्थल है। गोमटगिरी यह इंदौर में स्थित है। नेक्स्ट बात करते हैं पीताम्बरा पीठ जो दतिया में स्थित है। इसके अलावा मांडू और जो धार में स्थित है। दोस्तों यहाँ पर प्राचीन किले आपको देखने को मिलते हैं। धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी पर जबलपुर में आपको देखने को मिलता है। चचाई जलप्रपात भी रीवा में स्थित है। दोस्तों महेश्वर यह खरगोन में है, यहाँ पर भी यह भी नर्मदा के किनारे स्थित और यहाँ पर प्राचीन धरोहर स्थित हैं। पावागिरी यह खरगोन में स्थित है। पुष्पगिरी ये देवास में है। भरहुत स्तूप यह सतना में है। दोस्तों जो अब खंडित हो चुका है लेकिन फिर भी इसके अवशेष बचे हुए हैं। यह मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। भरहुत स्तूप का कम से कम तीन से चार बार हर एग्जाम में madhya pradesh के पूछा गया है। भीमबेटका रायसेन में स्थित है, यहाँ भीमबेटका की गुफाएं हैं। बाघ गुफाएं धार में हैं और भावरा जहाँ पर हमारे क्रांतिकारी चंद्रशेखर आजाद जी का जन्म स्थल है भावरा, अब इसका नाम बदलकर चंद्रशेखर आजाद गांव कर दिया गया है। यह अलीराजपुर जिले में स्थित है। चलिए दोस्तों बात करते हैं madhya pradesh के प्रमुख दुर्ग और किलों के बारे में।
आपको बता दें, ग्वालियर का दुर्ग राजा सूरज सिंह ने 525 ईस्वी में बनाया था। ये ग्वालियर में स्थित है। धार का किला मोहम्मद तुगलक पुनर्निर्माण कराया था 1344 ईस्वी में। असीरगढ़ का किला आशा अहीर राजा के द्वारा 10वीं शताब्दी में बनाया गया था। चंदेरी का किला ये प्रतिहार नरेश कीर्तिपाल के द्वारा 11वीं शताब्दी में बनाया गया था। गिन्नौरगढ़ दुर्ग यह महाराजा उदय सिंह ने 13वीं शताब्दी में बनाया था। तो दोस्तों ये इंपोर्टेंट किले हैं, आपको याद रखना है किस राजा ने कब बनाया था और कहाँ पे बनाया था, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं रायसेन दुर्ग की। तो यह राजा राजबसंती ने 16वीं शताब्दी में बनाया था। बांधवगढ़ का किला बघेलखंड के राजा व्याघ्रदेव ने 14वीं शताब्दी में बनाया था। अजयगढ़ का किला अजयपाल के द्वारा 18वीं शताब्दी में बनाया गया था। दोस्तों ओरछा जो दुर्ग है वह राजा वीर सिंह बुंदेला द्वारा 16वीं शताब्दी में बनाया गया था। मंडला का दुर्ग राजा नरेंद्र शाह को नरेश की 16वीं शताब्दी में इसके द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट है मंदसौर का किले किला, यह अलाउद्दीन खिलजी ने 14वीं शताब्दी में बनाया था। और नरवर का किला यह राजा नल के द्वारा शिवपुरी में बनाया गया था। तो ये कुछ इंपोर्टेंट किले हुए, जैसा कि आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर। आपको क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि नरवर का किला किस राजा ने बनवाया था, तो इनका नाम है राजा नल। अगर आपसे पूछा जाए कि शिवपुरी में कौन सा किला, चार ऑप्शन दे देंगे, स्थित है, तो उसमें नरवर का किला शिवपुरी में स्थित है। चलिए बात करते हैं madhya pradesh के प्रमुख महलों के बारे में। यहाँ से भी दोस्तों आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक चल रहे हैं दोस्तों। मैं बिना समय गवाए बहुत छोटे से टाइम में पाँच छः छः या सात मिनट की वीडियो में आपको कम से कम चार टॉपिक के अपडेट देता हूं दोस्तों, जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो देखना ना भूलें। चलिए बात करते हैं madhya pradesh के प्रमुख के बारे में। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे मदन महल, मदन महल ये जबलपुर में स्थित है। मदन महल नाम की एक स्टेशन भी जबलपुर में है। खरबूजा महल धार में स्थित है। बादल महल यह रायसेन में बनाया गया है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इत्रदार महल ये भी रायसेन में ही स्थित है। मोती महल ये ग्वालियर में बनवाया गया है। जयविलास पैलेस यह ग्वालियर में स्थित है। बघेली महल यह मंडला में है। हवा महल यह चंदेरी में भी बनाया गया है। दोस्तों एक हवा महल जयपुर में है। नौखंडा महल चंदेरी में बनाया गया है। दोस्तों ये भी आपको इंपोर्टेंट है। बात करते हैं madhya pradesh के प्रमुख मेलों के बारे में। दोस्तों हमने यहाँ तक बात की प्राचीन की, अब बात करते हैं madhya pradesh के जो प्रमुख मेले हैं उनके बारे में। तो पहला है महामृत्युंजय का मेला, यह रीवा में फरवरी माह में लगाया जाता है। कुंभ का मेला यह उज्जैन में प्रति बारह वर्ष में आयोजित किया जाता है, जैसा कि आपको पता ही होगा। तीसरा है जोगेश्वरी देवी, यह चंदेरी में लगता है और यह चैत्र मास में लगाया जाने वाला मेला है। सिंगाजी का मेला पश्चिमी निमाड़ में लगता है और यह अश्विन शुक्ल की अश्विन महीने में लगता है। कालू जी का मेला यह पश्चिमी निमाड़ में लगता है, यह भी अश्विन शुक्ल में लगता है। आपको बता दें कान्हा बाबा का मेला सोडलपुर हर, हरदा में लगता है और यह फरवरी से मार्च के बीच में लगाया जाता है।
दोस्तों तेगाजी का मेला गुना में भाद्र मास में लगाया जाता है। धामोनी का मेला सागर में है जो मार्च और अप्रैल में लगाया जाता है। पूर्वधन मेला यह शिवपुरी में अगस्त से सितंबर के बीच लगाया जाता है। हीरा भूमिया का मेला यह गुना में लगाया जाता है। रामलीला मेला यह ग्वालियर में लगाया जाता है। मानधाता यह खंडवा में लगाया जाने वाला मेला है। बरवान मेला नरसिंहपुर गड़रवारा में लगाया जाता है जनवरी माह में। दोस्तों ये जो हमारी संक्रांति होती है उस टाइम पे ये मेला लगाया जाता है। संक्रांत शंकर जी का मेला यह पचमढ़ी में फरवरी माह में लगाया जाता है। नेक्स्ट शिव मेला यह रायसेन में भोजपुर में लगाया जाता है। सलकनपुर देवी मेला यह सीहोर में सलकनपुर में लगाया जाता है जो अश्विन माह में लगता है। जल बिहारी का मेला छतरपुर में अश्विन माह में लगाया जाता है। चांदी देवी का मेला यह भोगरा सीधी में लगाया जाने वाला मेला है। नागाजी का मेला आपको पता होगा दोस्तों पोरसा मुरैना में फरवरी के माह में लगाया जाता है। चेती मेला यह ब्यावरा, ब्यावरा रायगढ़ में लगाया जाने वाला मेला है। शहीद मेला सनावत गुजरात गुना में लगाया जाता है। जगेश्वरी नाथ धाम मेला यह बांदकपुर दमोह में लगाया जाता है। दोस्तों बड़े बाबा का मेला दमोह में माघ, माघ महीने में लगाया जाता है। ओरछा का मेला छतरपुर, दोस्तों ये छतरपुर नहीं है, अब ये नाम बदल गया है, यहाँ पर निवाड़ी जिला आ गया है। तो ओरछा का जो मेला है वह निवाड़ी जिले में लगाया जाता है। भापेल का मेला सागर में कार्तिक पूर्णिमा को लगाया जाता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों। चरण पादुका मेला ये छतरपुर में जनवरी माह में लगाया जाता है। इससे इंपॉर्टेंट कोई भी मेला नहीं है दोस्तों, ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। madhya pradesh के किसी ना किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर आता है, चरण पादुका मेला कहाँ लगता है, तो ये मेला छतरपुर में लगाया जाता है। जटाशंकर का मेला भी छतरपुर में जनवरी माह में लगाया जाता है। और अंबर माता का मंदिर, अवार माता का जो मेला है वह छतरपुर में मई में लगाया जाता है। दोस्तों जो अवार माता है उन्हीं के नाम पर यह मेला लगाया जाता है। जल बिहारी मेला यह छतरपुर में अक्टूबर से नवंबर के बीच में लगाया जाता है। नांद चांद का मेला यह पन्ना के बगवार में जनवरी से माह में लगाया जाता है। कुआ ताल मेला यह पन्ना में लगता है। इसके अलावा ये नांद चांद का मेला भी पन्ना में ही लगता है। शिवरात्रि मेला अमरकंटक में फरवरी माह में जो अमनूपुर में स्थित है यहाँ पर लगाया जाता है। चंडी देवा देवी मेला यह घोघरा सीधी में मार्च से अप्रैल के बीच लगाया जाता है। मठ घोघरा का मेला सिवनी में मार्च से फरवरी मार्च के मध्य लगाया जाता है। और उल्दन का मेला ये सागर में लगाया जाता है। इससे पहले हमने भापेल का मेला पढ़ा था जो लगाया जाता है, और धामोनी का मेला भी सागर में ही लगाया जाता है। कुछ और इंपोर्टेंट मेले हैं उनके बारे में भी बात कर लेते हैं दोस्तों। तो रामलीला का मेला भांडेर दतिया में जनवरी और फरवरी माह के मध्य लगाया जाता है। हीरा मन बाबा का मेला यह ग्वालियर में अगस्त और सितंबर के बीच लगाया जाता है। शहाबुद्दीन औलिया का उर्स नीमच में फरवरी में लगाया जाता है। रहस मेला दोस्तों यह गढ़ाकोटा में जो सागर की एक तहसील है यहाँ पर लगाया जाता है फरवरी माह में। बनेनी घाट मेला यह रातगढ़ सागर में लगाया जाता है कार्तिक पूर्णिमा की देन गधों का मेला दोस्तों यह उज्जैन में और चित्रकूट ये दोनों जगह लगाया जाता है। एक और व्यापारिक मेला यह ग्वालियर में लगाया जाता है जो व्यापार की दृष्टि से महत्वपूर्ण होता है। दोस्तों यह प्रख्यात व्यापार का मेला है ग्वालियर में। नवग्रह का मेला खरगोन में लगाया जाता है। दोस्तों इतजमा जो इतजमा का मेला है वह भोपाल में जनवरी और फरवरी के मध्य लगाया जाता है। बलदाऊ का मेला पन्ना में लगाया जाता है। बालाजी का मेला बुरहानपुर में। वहीं बात करें बाणगंगा का मेला यह शहडोल में लगाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको याद रखना है। बाणगंगा का जो मेला है वह शहडोल में लगाया जाता है। मेघनाथ मेला उमरेठ छिंदवाड़ा में और धर्मराजेश्वर मेला यह मंदसौर में लगाया जाता है। तो दोस्तों ये हमने बात की कुछ मेलों के बारे में और जो दार्शनिक स्थल उनके बारे में, किलों के बारे में और जो भी पर्यटन स्थल है उनके बारे में। दोस्तों ये वीडियो आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब जरूर करना है, वीडियो को लाइक जरूर करना है। दोस्तों ये बहुत शॉर्ट वीडियो है जिसमें हमने चार टॉपिक कवर किए हैं। आपके एग्जाम की दृष्टि से जब भी एग्जाम पास में हो आप दस मिनट का टाइम निकाल के इस वीडियो को रिवाइज कर सकते हैं। ऐसी सीरीज का ये चौथा पार्ट है। दोस्तों इससे पहले तीन वीडियो आ चुकी हैं तो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। मात्र पाँच सात दस मिनट में आप एक एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं इन वीडियो को देखकर। प्योर आपको दोस्तों जो बुकें हैं उनसे निकाला गया है, पूरा मटेरियल प्योर है। तो ये वीडियो आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना है। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।